अधन रास्त्रपती जी ने भारत के उजवल भविश्य को धान में रखते भी है चार मजबूत स्तंभों पर हम सब का धान केंद्रित किया है और उनका सही सही अकलन है कि देश के चार स्तंभ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा विक्सित होंगे जितने जादा समरद्ध होंगे हमारा देश उतना ही समरद्ध होगा उतना ही तेजी से समरद्ध होगा और उनका इन चार स्तंभों का उलेक करते हुए देश की नारी शक्ति, देश की युवाश शक्ति, देश के हमारे गरीब भाईब है और देश के हमारे किछान, हमारे मचवारे, हमारे परशुपारा को, उनकी चर्चा की है इनके सास्क्तिकण के माध्यम से राष्ट के दिख्सित भारत के लक्षोप्राप्त करने के जो राँ है, उसका स्पुष्ट दिशा निरदेश अच्छा होता है हो सकता है आपके हाँ फिशनमेन माइनोरिटी के न हो हो सकता है आपके हाँ पशुपालग माइनोरिटी के न हो हो सकता है किसान आपके हाँ माइनोरिटी के न हो हो सकता है महलाए आपके हाँ माइनोरिटी में न हो हो सकता है कि आपके युवा में माइनोरिटी है क्या हो गया है दादा क्या देश के युवार जी के बात होती है समाज के सब वर्ण नहीं होते है क्या देश की नारी की बात होती है देश की सभी नारी नहीं होती है कब तक प्रुकुरे सब सिमा करो बहुत दोड़ा देश को